Hello friends, welcome to my channel Sikshapur. मैं Avinash Kumar. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे DAV पब्लिकेशन का क्लास फोर का कंप्यूटर का चैप्टर नंबर फोर लोगो। यह एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, computer programming लैंग्वेज है। यह बहुत पहले बनाया गया था, बहुत ही ओल्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसमें छोटे मोटे प्रोग्रामिंग होते हैं, जैसे आपको रेक्टेंगल बनाना है प्रोग्रामिंग के थ्रू, पेंट में जैसे बनाते थे वैसे नहीं, वैसे आपको माउस से लाइन ले करके तो वो लाइन थोड़ा सा तिरछा भी हो जाता हो जाता है उसमें बनाने में। प्रोग्रामिंग के थ्रू रेक्टेंगल बनाना, स्क्वायर बनाना, छोटे मोटे इस तरह से प्रोग्रामिंग इसमें किए जाते हैं। हालांकि logo programming language आउटडेटेड हो चुका है, काफ़ी पुराना हो चुका है, लेकिन फिर भी यह बुक में दिया रहता है पढ़ने के लिए, इसलिए क्योंकि इससे प्रोग्रामिंग क्या होता है, प्रोग्रामिंग का बेसिक समझ विकसित होता है इसको पढ़ने से, इसलिए इसको हम लोग पढ़ेंगे। तो जो लोग अभी तक नए हैं, मैं अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए पढ़ते हैं हम लोग लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स, यानी पढ़ने वाली चीज़ें, इसमें क्या-क्या पढ़ना है उसका ओवरव्यू यहाँ पर दिया हुआ है। After the completion of this chapter, यानी कि यह चैप्टर के पूरा होने के बाद, कंप्लीशन मतलब पूरा होना, समाप्ति होने के बाद या पूरा होने के बाद, learner will be able to, यानी कि सीखने वाले जो हैं learner will be able to, यानी कि सक्षम हो जाएंगे। अप्रिसिएट लोगो, लोगो की सराह सराहना करने में, लोगो क्या होता है उसकी सराहना करने में सक्षम हो जाएंगे। उस एज ए कंप्यूटर लैंग्वेज, एक कंप्यूटर लैंग्वेज के रूप में लोगों की सराहना करने में, logo programming language की सराहना करने में, computer programming language की सराहना अप्रिसिएट करने में सक्षम हो जाएंगे। Use the following Logo commands, यानी कि यूज करने में सक्षम हो जाएंगे, उपयोग करने में सक्षम हो जाएंगे। The following logo commands, यानी कि निम्नलिखित लोगो कमांड्स को, फॉलोइंग मीन्स निम्नलिखित लोगो कमांड्स को, यानी जो नीचे दिए गए हैं ये सब, इन सबको, इन सब कमांड को यूज करने में, उपयोग करने में एबल हो जाएंगे, सक्षम हो जाएंगे। ऐसे एफ डी यानी कि फॉरवर्ड होता है, बी के यानी बैकवर्ड होता है, यानी कि अगर टर्टल मान लीजिए यहाँ पर है, अगर उसका फेस इधर है, तो अगर एफ डी थर्टी लिख दिए तो वह थर्टी सेंटीमीटर का लाइन खींच करके वह थर्टी सेंटीमीटर आगे बढ़ जाएगा, यानी कि थर्टी सेंटीमीटर का लाइन वह खींच देगा और यहाँ पर आ जाएगा उसका कर्सर, या कह सकते हैं लोगों में टर्टल होता है। और फिर उसको बैकवर्ड में ले जाना है तो बी के थर्टी लिखेंगे तो बैकवर्ड में आ जाएगा। आर टी अगर मोड़ना है, इधर से अब हमको आगे नहीं इधर जाना है तो उसको आर टी नाइन्टी लिखेंगे तो एग्जैक्ट नाइन्टी डिग्री पर मुड़ जाएगा और फिर उसको हम लोग आगे कर सकते हैं एफडी से। Learn to draw using turtle, और टर्टल का यूज करके कैसे ड्रा किया जाता है उसको वह सीखने में एबल हो जाएगा, सक्षम हो जाएगा। आगे है डोबो कहता है Tobo are you a machine, Tobo क्या तुम एक मशीन हो और अ ह्यूमन बीइंग, या एक ह्यूमन बीइंग हो। मतलब ये आपका डोबो पूछ रहा है इस टोबो से कि क्या तुम एक मशीन हो या एक ह्यूमन बीइंग हो। तब टोबो कहता है hey Dobo what do you think I am, तुम व्हाट डू यू थिंक यानी कि तुमको क्या लगता है कि मैं क्या हूँ, या तुम क्या सोचते हो कि मैं क्या हूँ, what do you think I am. तब डोबो कहता है you seem to be a machine, तुम मने प्रतीत होते हो या तुम दिखते हो, टू बी अ मशीन एक मशीन दिखते हो, तुम एक मशीन प्रतीत होते हो, but also look like a human being, लेकिन एक ह्यूमन बीइंग के जैसा भी तुम दिखाई देते हो, दिखाई पड़ते हो। टोबो, तब टोबो कहता है यस यू आर करेक्ट, तुम सही हो, I am a machine as well as a human being, मैं एक मशीन हूँ, एज वेल एज साथ ही साथ, एज वेल एज मतलब साथ ही साथ, अ ह्यूमन बीइंग और एक ह्यूमन बीइंग हूँ। तब डोबो कहता है रियली, वास्तव में, if you are a machine, यदि तुम एक मशीन हो, then how do you function, तो कैसे तुम फंक्शन करते हो, कैसे तुम कार्य करते हो। तब टोबो कहता है I function like any other computer, मैं फंक्शन करता हूँ, मैं कार्य करता हूँ, लाइक एनी अदर कंप्यूटर, जैसे कोई दूसरा कंप्यूटर करता है, विच इज अ मशीन, जो कि एक मशीन है। By the way how much do you know about machine, मतलब खैर छोड़ो, बाय द वे खैर छोड़ो, हाउ मच कितना, डू यू नो तुम जानते हो, अबाउट मशीन मशीन के बारे में। तब डोबो कहता है Tobo I am familiar with the machine that we use, जो हम लोग यूज करते हैं मशीन को जानता हूँ, in our day to day life, मतलब हमारे प्रतिदिन के जीवन में जो हम लोग यूज करते हैं उस मशीन से मैं फेमिलियर हूँ, उस मशीन के साथ मैं फेमिलियर हूँ, मैं मतलब उस मशीन के बारे में मैं जानता हूँ। टोबो, तब टोबो कहता है computer is a special machine, computer है एक विशेष प्रकार का machine, and is different from other machine, और है डिफरेंट यानी कि और यह अलग है फ्रॉम अदर मशीन यानी कि दूसरों मशीन से यह डिफरेंट है, अलग है। चलते हैं हम लोग अगले पेज में।
तब डोबो कहता है, हम्म, I don't agree, हम्म, मैं सहमत नहीं हूँ, तुम्हारी बातों से मैं एग्री नहीं हूँ। How is different, कैसे यह डिफरेंट है, कैसे यह अलग है, फ्रॉम अदर मशीन मतलब दूसरे मशीन से। तब टोबो कहता है, ओके ठीक है, लेट्स प्ले, चलो खेलें, अ गेम, एक गेम खेलें, लेट्स प्ले अ गेम, चलो एक गेम खेलें। And this will answer your question, और यह आंसर देगा योर क्वेश्चन, तुम्हारे क्वेश्चन का। How a computer is different, कि कैसे एक कंप्यूटर है डिफरेंट यानी कि अलग, फ्रॉम अदर मशीन यानी कि दूसरे मशीन से कैसे अलग है। And will also make it clear that it is a special machine, और इसे भी मेक मतलब बनाएगा, क्लियर मतलब यानी क्लियर करेगा, दैट कि it is a special machine, कि यह है एक स्पेशल मशीन, विशेष प्रकार का यह मशीन है, इसे भी यह क्लियर करेगा, इस बात को भी यह क्लियर करेगा। इन दिस गेम, यह गेम में, इस गेम में आई विल टेक, मैं लूँगा, द नेम, नाम लूँगा, ऑफ अ मशीन, एक मशीन का नाम मैं लूँगा। And you have to tell its function, और तुमको टेल मतलब कहना पड़ेगा, यू हैव टू टेल मतलब तुमको बताना पड़ेगा या कहना पड़ेगा, इट्स फंक्शन, इसके फंक्शन के बारे में मतलब बताना पड़ेगा, इसके कार्यों के बारे में। डोबो, डोबो कहता है वेरी इंटरेस्टिंग, या बहुत बहुत interesting, let's start the game, चलो शुरू करें गेम को। Activity, form two groups and select a group leader, मतलब दो ग्रुप बनाएं and select a group leader, और चुने एक ग्रुप लीडर को। One group will take the name of any machine, मतलब एक ग्रुप विल टेक मतलब लेगा, the name of any machine माने कोई भी मशीन का नाम लेगा एक group. And the other group will tell, और दूसरा ग्रुप विल टेल मतलब बताएगा चाहे कहेगा, इट्स फंक्शन यानी कि इसके कार्यों को बताएगा। Each group will exactly get one minute, प्रत्येक ग्रुप को विल एग्जैक्टली गेट मतलब एग्जैक्टली मिलेगा, प्राप्त होगा, वन मिनट मतलब एक मिनट मिलेगा। Before they change their role मतलब ये अपना रोल चेंज करने से पहले प्रत्येक ग्रुप को एग्जैक्टली वन मिनट प्राप्त होगा यानी मिलेगा। The group which can tell the function of maximum number of machine, मतलब वह ग्रुप व्हिच कैन टेल जो बता सकता है द फंक्शन मतलब कार्यों को of maximum number of machines मतलब ज़्यादा मशीनों के संख्या के कार्यों को जो ग्रुप बता सकता है। इन प्रिसाइजली वन मिनट मतलब ठीक एक मिनट में, Is the winner मतलब है विनर, मतलब जो ज़्यादा संख्या मशीनों के ज़्यादा संख्या के कार्यों को जो ग्रुप बता सकता है वही क्या है, एग्जैक्टली एक मिनट में वही क्या है, विनर है या वही विनर होगा। The names of machine taken earlier by any group should not be repeated by the other group. कहा जा रहा है कि द नेम्स ऑफ मशीन यानी मशीनों के नाम, टेकन मतलब जो लिया गया, ईयरलियर यानी कि पहले, बाय एनी ग्रुप यानी कि कोई ग्रुप के द्वारा, शुड नॉट बी रिपीटेड यानी कि रिपीटेड नहीं होना चाहिए, मतलब किसी एक ग्रुप के द्वारा अगर पहले मशीनों के नाम लिया गया है तो वह रिपीट नहीं होना चाहिए बाय अदर ग्रुप, दूसरे ग्रुप के द्वारा। As you play this game, जैसे आप खेलते हैं, प्ले करते हैं दिस गेम या गेम को, डू नॉट फॉरगेट तो भूले नहीं, मत भूलें, do not forget to note down मतलब नोट डाउन करना मत भूलें, द नेम्स नामों को, ऑफ मशीन मशीन के नामों को, एंड फंक्शन और कार्यों को नोट डाउन करना मत भूलें। इन द स्पेस, स्पेस में प्रोवाइडेड जो कि दिया गया है, ये सब जो स्पेस दिया गया है इसमें मशीन के नामों को जो आप बोलते हैं और उसके कार्यों को उसको नोट डाउन करना मत भूलें। तो इसमें आपको नोट डाउन करना है, जब प्ले जैसे गेम खेलते हैं तो इसमें अगर एक ग्रुप बोलेगा कि फ़ैन, तो दूसरा ग्रुप बोलेगा क्या, क्या उसका कार्य होता है, टू प्रोवाइड एयर। तो इस तरह से इसको बोलना है, साथ में नोट भी करना है। तो इस तरह से आप ये सब कर लीजिएगा, ये सब आप लोग के लिए है। ये भी इसमें भी आपका थोड़ा दूसरे टाइप का इसमें मशीन का नाम बताइएगा, जैसे मैकेनिकल मशीन है जैसे साइकिल, ये सब मोटरसाइकिल, ये सब थोड़ा फर्स्ट ग्रुप में दूसरे टाइप का मशीन का नाम और इसमें थोड़ा दूसरे टाइप का मशीन का नाम। आगे है टोबो। टोबो कहता है डोबो हैव यू नोटिस, क्या तुमने नोटिस किया है दैट की ऑल दीज मशीन्स, सभी ये सब मशीन्स यानी कि सभी ये सब मशीनें परफॉर्म मतलब करती है अ स्पेसिफिक टास्क, एक खास काम, यानी कि एक खास काम करती है, मतलब एक ही प्रकार का काम करती है। जैसे फ़ैन है तो केवल हवा देगा, हवा देने का केवल काम करती है। तो वही कहा जाए कि ये सभी मशीनें परफॉर्म करती है स्पेसिफिक एक खास प्रकार का काम करती है। डोबो कहता है यस हाँ, I completely agree with you, मैं पूरी तरह से एग्री माने सहमत हूँ, विथ यू यानी तुमसे। तब टोबो कहता है नाउ अब, कैन यू टेल मी, अब क्या तुम बता सकते हो मुझे, about the various uses of computer, मतलब अनेकों उपयोग ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के अनेकों वेरियस यूजेज को बारे में बता सकते हो मुझे। तब डोबो कहता है इट इज़ यूज्ड, इसका उपयोग किया जाता है फॉर ड्राइंग, मतलब ड्राइंग करने के लिए। टोबो कहता है व्हाट इल्स, और क्या क्या।
डोबो, तब डोबो कहता है it's used for listening to music, watching movies and also for playing games. कह रहा है इट्स यूज यानी कि इट इज़ यूज है, इट्स यूज्ड यानी कि उप-, इसका उपयोग किया जाता है फॉर लिसनिंग टू म्यूजिक यानी म्यूजिक सुनने में, वाचिंग मूवीज मूवी देखने में, and also for playing games और गेम खेलने के लिए भी, यानी कि गेम खेलने के लिए भी इसका उपयोग होता है। टोबो, टोबो कहता है दैट्स मीन इसका मतलब है computer can perform, computer perform कर सकता है, कंप्यूटर कर सकता है मेनी टास्क बहुत सारे कार्यों को कर सकता है, बहुत सारे कार्यों को परफॉर्म कर सकता है, and not just a specific task और न कि केवल एक specific task, like all other machines मतलब सभी दूसरे मशीनों के जैसा, न कि केवल स्पेसिफिक टास्क कर सकता है, यह बहुत सारे कार्यों कर सकता है, न कि केवल स्पेसिफिक कोई किसी खास काम को, न कि केवल एक खास काम को, लाइक ऑल अदर मशीन दूसरे सभी मशीनों के जैसा। Uses of computer to draw drawing and shapes मतलब ड्रा करने के लिए, ड्राइंग और शेप्स को बनाने के लिए इसका मतलब उपयोग होता है। इट इज यूज इसका उपयोग किया जाता है फॉर कैलकुलेशन, कैलकुलेशन करने के लिए, गुना भागा करने के लिए। कंप्यूटर इज यूज कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है टू वॉच मूवी, मूवी देखने के लिए, लिसन टू म्यूजिक, म्यूजिक सुनने के लिए, एंड प्ले गेम्स और गेम खेलने के लिए। फोर्थ नंबर है it is also used to send and receive mails and chat with friends, मतलब इसका भी उपयोग किया जाता है टू सेंड मतलब सेंड करने में, भेजने में, एंड रिसीव और रिसीव करने में यानी कि प्राप्त करने में, मेल्स, मेल्स को, यानी कि इसका उपयोग मेल को सेंड करने में यानी कि भेजने में और रिसीव करने में यानी कि मेल को प्राप्त करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। इट इज ऑल्सो इसका उपयोग भी किया जाता है टू सेंड और रिसीव मेल्स एंड और चैट विथ फ्रेंड्स और दोस्तों के साथ चैट करने में भी, बातचीत करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। चलते हैं अगला पेज में। देखिए इसमें आपका फिगर के द्वारा इसके कंप्यूटर के यूज को बताया गया है। ड्रा करने में इसका उपयोग किया जाता है, सोल्व सम, सम को सोल्व करने में, प्ले गेम्स, गेम खेलने में इसका उपयोग किया जाता है। ये आपका ये फिगर के द्वारा समझाया गया है, बताया गया है। प्ले म्यूजिक, म्यूजिक बजाने में। A computer does many things for us, एक कंप्यूटर डज मतलब करता है, मेनी थिंग्स बहुत सारे चीज़ें, फॉर अस हमारे लिए। आगे है send and receive message, message को भेजने में और रिसीव करने में यानी प्राप्त करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। चैट करने में इसका उपयोग किया जाता है, चैट करने में। शो मूवी, मूवी मतलब शो करने में, देखने में आपको इसका उपयोग किया जाता है।
आगे है डोबो कहता है ओ यस, ओ हाँ, नाउ अब I understand, अब मैं समझ गया हूँ दैट कि computer is a special machine, computer है एक विशेष प्रकार का मशीन, दैट कैन डू, जो कर सकता है, variety of task at a time, मतलब वैरायटी ऑफ टास्क यानी टास्क का वैरायटी यानी, अ, बहुत सारे काम, वैरायटी ऑफ टास्क यानी कि बहुत सारे काम एट ए टाइम एक ही समय में कर सकता है। I wonder, मैं जानना चाहता हूँ, how will we tell the computer, मतलब कैसे हम लोग बताएँगे या कहेंगे द कंप्यूटर, कंप्यूटर को टू परफॉर्म करने के लिए अ स्पेसिफिक टास्क, मतलब एक विश-, खास प्रकार के काम को करने के लिए कैसे हम लोग उसको बताएँगे कहेंगे। When it can perform so many task, जब यह कर सकता है बहुत सारे कामों को, तो हम लोग कैसे, मैं ये जानना चाहता हूँ कि मैं कैसे उसको मैं हम लोग कहेंगे क-, कंप्यूटर को पर-, टू परफॉर्म करने के लिए एक खास काम को। व्हेन इट कैन परफॉर्म, जब यह कर सकता है सो मेनी टास्क, बहुत सारे कामों को। तब टोबो कहता है इट्स नॉट डिफिकल्ट, यह कठिन नहीं है। वी कैन इंस्ट्रक्ट, हम लोग इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, हम लोग उसको इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, मतलब आदेश दे सकते हैं। द कंप्यूटर, कंप्यूटर को इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं यानी कंप्यूटर को आदेश दे सकते हैं। टू परफॉर्म करने के लिए द डिजायर वर्क यानी आवश्यक काम को करने के लिए हम लोग उसको इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। दिज इंस्ट्रक्शंस, ये सब इंस्ट्रक्शन कैन बी गिवन, मतलब दिया जा सकता है टू द कंप्यूटर, कंप्यूटर को in the form of command, यानी कि कमांड के रूप में दिया जा सकता है। चलते हैं अगले पेज पर। ये आपका ये पांचवा पेज है और यही लास्ट पेज है इस वीडियो का। इसके आगे हम लोग अगले पेज में, अगले वीडियो में पढ़ेंगे। डोबो, डोबो कहता है but a computer does not understand, लेकिन एक कंप्यूटर नहीं समझता है आवर लैंग्वेज, हमारे लैंग्वेज को। How can we speak to it, कैसे हम लोग बोल सकते हैं टू इट यानी कि इसे, कैसे हम लोग बोल सकते हैं इसे, यह हमारे लैंग्वेज को तो नहीं समझता है। तब टोबो कहता है इट अंडरस्टैंड मेनी लैंग्वेज, यह समझता है बहुत सारे लैंग्वेज को, नोन एज कंप्यूटर लैंग्वेज, मतलब जिसे हम लोग जानते हैं कंप्यूटर लैंग्वेज जानते हैं। हाउएवर, हालाँकि we need to learn a computer language in order to get our work done by the computer. However यानी हालाँकि, वी नीड हम लोग को नीड होती है, हम लोग को ज़रूरत होती है, टू लर्न सीखने की, अ कंप्यूटर लैंग्वेज, एक कंप्यूटर लैंग्वेज सीखने की नीड होती है, ज़रूरत पड़ती है। In order to get our work done by the computer, मतलब कंप्यूटर से, बाय द कंप्यूटर मतलब कंप्यूटर से हमारे कार्यों को पूरा करने में कंप्यूटर लैंग्वेज की सीखने की ज़रूरत होती है। डोबो कहता I know, मैं जानता हूँ, माय डैड टोल्ड मी, मेरे पिताजी टोल्ड मी मतलब मुझे कहे हैं, दैट की वी नीड, हम लोगों को ज़रूरत है, अ लैंग्वेज मतलब एक लैंग्वेज की ज़रूरत है, टू टेल मतलब बताने के लिए, कहने के लिए, द कंप्यूटर, कंप्यूटर को, to do a specific task मतलब एक खास प्रकार का, एक विशेष प्रकार का, एक खास प्रकार का काम करवाना है कंप्यूटर से, तो कंप्यूटर को बताना, बताने के लिए एक लैंग्वेज की आवश्यकता होती है। बिना लैंग्वेज के कैसे उसको बताएंगे कि ये करो तुम। Can I learn computer language, क्या मैं सीख सकता हूँ कंप्यूटर लैंग्वेज, कंप्यूटर लैंग्वेज को, यानी कंप्यूटर भाषा को सीख सकता हूँ। डू यू नो, क्या तुम जानते हो, एनी कंप्यूटर लैंग्वेज, कोई कंप्यूटर लैंग्वेज जानते हो। Can you help me learn the same, क्या तुम मुझे हेल्प कर सकते हो लर्न सीखने में, द सेम यानी कि सेम चीज़ को, यानी कंप्यूटर लैंग्वेज को। तो वो कहता है श्योर, निश्चित रूप से, आई कैन हेल्प यू, मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ। लेट्स लर्न, चलो सीखते हैं, लोगो यानी चलो लोगो सीखते हैं। Logo is, is a computer language. First शुरुआती में ही वीडियो को बताए थे लोगो क्या है, एक कंप्यूटर लैंग्वेज है। वही कह रहा है लेट्स लर्न, चलो सीखते हैं, लोगो, लोगो चलो, चलो लोगो सीखते हैं। Which is a computer language, जो है एक computer language. It is easiest, यह आसान है, टू लर्न मतलब सीखना, एंड फन टू यूज, और इसे यूज करना बहुत ही फन है, मतलब इसे यूज करना बहुत ही मज़ेदार है। Research activity, find out the names of any five computer language. कह रहा है कि फाइंड आउट करें मतलब खोजें, the names of any five computer language, यानी कि कोई भी पांच कंप्यूटर लैंग्वेज के नाम फाइंड आउट करें। एंड नोट, और नोट करें यानी कि लिखें, योर फाइंडिंग, अपने आपने जो प्राप्त किया है उसको लिखें, इन द स्पेस, स्पेस में, या स्पेस में प्रोवाइड जो कि मतलब दिया गया है। शेयर योर फाइंडिंग, और अपने अपने जो फाइंड किया है उसको शेयर करें, शेयर योर फाइंड, अपने फाइंडिंग को शेयर करें, विथ योर क्लासमेट, अपने क्लासमेट से साथ। इसमें लिख दीजिए लोगो, लोगो भी एक कंप्यूटर, अ, लैंग्वेज है। लोगो के अलावा आपका जो, अ, रिसेंटली ये सब चलता है, C, C plus plus, Java, Python, ये सब इस तरह से लिख दीजिए। C, COBOL, C, C plus plus, Java, इस तरह से कोबोल, फोर्ट्रान, ये सब पुराना लैंग्वेज है, ये सब हालांकि ये सब रिसेंटली चलने वाला लैंग्वेज है, पहले भी चलता था, बहुत पुराना लैंग्वेज। कोबोल, फोर्ट्रान, ये सब आजकल चलता है। जावा, पैंथम भी है, इस तरह से। तो इस तरह से आपका इस वीडियो में पाँच पेज कवर हो गया। हम लोग अगले वीडियो में फिर अगला पाँच पेज कवर करेंगे। अगर वीडियो यूजफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय।